हलो एवरिवन और वेल्कम बेक टू एनिबडी कैन लर्न जीके आज जब पाँ इस वीडियो देखांगे MS Word दे कुछ IMPORTANT MCQ ते आज जे वीडियो दाएगा FIRST PART ते आनवाले सारे एक्जाम जेडे पंजाब दे होनगे P3 Plus भी लेऊगा जिनना विज कंप्यूटर आऊगा ते MS Word पुछ जाऊगा ओदेली बहुत ही IMPORTANT है गिया ता MAKE SURE की वीडियो शुरू तो लेके END तक जरूर देखें तानू बहुत ज्यादा benefit होगा एक्जाम देविच ता शुरू कर दें आज दे अपनी वीडियो दे पहले क्वेश्चन देनार ते जेकर तुसे इस वीडियो दा 100% अडवांटेज लेना चालने हो ता अपना जेकर तो आड़ेको लैप्टोप है ता लैप्टोप खोलके MS Word दे अप्लिकेशन खोल लो ते जेकर तो आनू MS Word देवे अच्छी नोलेज है ता तुसी इस वीडियो नू ऐजे मौक टेस्ट भी ट्राइ कर सकते हो पहला क्वेश्चन है गा विच फाइल स्टाट्स MS Word यानिके अपकेडी एक्जेक्यूटीव देनार MS Word डिरेक्ट भी खोल सकते हो ता ओ फाईल है गिया जी विन्वर्ड यानके विन्डोस वर्ड.exe.exe दा मतलब मुन्द जी एक्जीक्यूटेवल फाईल ते विन्वर्ड दा मतलब ओ ही है विन्डोस वर्ड हुन अपकाँ प्रैक्टिकल की मैं करांगे नू जी में अपकाँ विंडो आर दब के जिड़ अपना विंडो दा बटन होंद आएगा प्लस आर दब के रन कमांड खोल ले मांगे रन कमांड देवी जी में आपना आ लिख देया विंवर्ड ओड ओएक्सी जिद्धा याप आ लिके एंटर मारांगे यानि कि आपनों एक्जीक्यूट करने दी कमांड देवांगे ताँ वहो एमेस वर्ड खोल देवेगा ता अंसर हो जाओगा ओप्षिन नमबर ए इस तो लावा तुसी जिदे तिन ओप्षिन देते गए ने तुसी यत्ति चाहूं तो फिल करके देख सकते हूं ता ओठेक एरर आएगा ओएरर आओगा इद्धा विंडोस कैनोट फाइंड जिदा भी तुसी लिखोंगे मेक शूर यू टाइब नेम कोरेक्टली एंड दन ट्राइ अगेन तुकि जदो हो आपा सही कमांड कमांड प्रोम पर देंदर लावांगे ताहीं यो कोई चीज ओपन करेगा अधरवाइज हो हर बारे ददा ही तो नू आंसर देवेगा ते नेक्स्ट कोशन तो जानतो पहल नेक्स्ट गल कर रहे हैं विच वन अधर फॉलोविंग इस नॉट वैलिड वर्जन ओफ एमेस ओफिस एमेस ओफिस दा केड़ा वर्जन नहीं है गा मैं हून ता नुए की लिस्ट वर्वाइड करांगा जिदे विच जिनने भी वर्जन आये ने एमेस ओफिस दे वो तुसी देख रहे हो सब तो पहला आया जी एमेस ओफिस 95 फिर 97 फिर 2000 फिर विंडो एक्सपी ओ सॉरी माइक्रोसोफ ओफिस एक्सपी देन ओफिस 2003 देन 7 द देख्या जी 7 भी आ चुक्या थे विच्टे 19 जड़ा लेटास्ट है एट मिन्स ओफिस विस्टाइक वैलिड वर्जन नहीं हैगा एमेस ओफिस दा तो ऑफिस नंबर बी हो गएदा राइट अंसर तो इन्पोर्टेंट का लावी है कि जड़ा 19 हेगा वो करंट वर्जन है ते विंडोस ते मैक दोना लेए ते हुन जड़ा एनू सक्सेसर होएगा एदा ओफिस 2021 आएगा इनके ओफिस 2020 नहीं आएगा ओफिस 2021 आएगा वैसे मैं सोच रहा थी ना इस वीडियो नूं कम्प्लीट मितलब एक वीडियो देंदरी सब कुछ कवर करवा था लेकिन थोड नेक्स्ट वीडियो विच ट्राय करेंगे कम्प्लीट करवा था नेक्स्ट कर रहे है कि जड़ी वर्ड दी डोकुमेंट है वो दी डिफोल्ट एक्स्टेंशन की उन दी है लेकिन अस्तों बात जड़ी लेटास वर्जन हले भी चल रहे ने उना दे बीच डॉट दी ओसी ए तो वर्ड है ग्जों की डढ़ एक है कियो म्पाइलर खिले कंपािलर एक प्रोर्रांव एating शोफ्ट वर अप्लिकेशन शोफ्ट वर एभिय या फेल एक सिस्तें सोफ्ट वर आ करना दो तरह रहे हों देन है केड़े-केड़े पहला उंदर जी सिस्टम सोफ्टवेर सिफ्टम शिटम नो कstesम जिमें की विंडोज हो गया Linux मैक्स उबन्यत्य वगएरा सारे उप्रेटिंग शिस्टम हों देन CA ने पहला ऑक्थ्टरा दी सिस्टम software दे वीच categorize कर देया second one दे है जी application software यानि के जी में अपा computer चला रहे है जी दे वीच ओना वीच कोई application यूश कर रहे है माल लो अपा MS Office से यूश कर रहे है तो वी application software है आपा browser open कर रहे है Google Chrome खोल लेने है Firefox खोल लेने है वो भी एक तरह दा application browser है देट मेंज वो एक application होते है देट मेंज MS Word की हो जोगा एक application software option number C ते next question जाएन तो पहला जे तुसी पहली बार आया हमता subscribe जिरूर करे और red बटन दे क्लिक करके ते दी PDF तो आनू मिल जावेगी टेलिग्राम दे उते है इसलिए तो आनू टेलिग्राम फोलो करना पहेगा जेकर तो आनू PDF चाहिए है link description दे विच दित्ता हुए है ते in case तो आड़ी कोई query है तुसी मेरे नाल गल करना चानने है कुछ कोई चीज पुछना चानने होता जदो इपने कोई particular file है जिवे मैं आप फाइल खोल ली है हून आपकी करांगे जिद्धा ही function f12 की press कर देवांगे तब basically key में लूग आपन देखनू वो एद्धा दना एक save as दा dialogue box खोल के देगा ते थे आप अपनी file दा नाम जेडा है वो लिख देवांगे भी अपना इस नाम तो file save करना चाने है या ते जिद्धा ही पाइस save करांगे तब file save हो जाएगे that means save as dialogue box खोलेगा यह save dialogue box और save as जे ना काफी ज़्यादा फरक है current file देवी changes ले आनली अपना save the button यूज कर देया जेकर एक file कम कर रहे है वोदी एक copy बना आनली यानके आप एक different file बना आनली यूज कर देया ता आपा save as the यूज कर देया दोना वीच different है difference है त्यान रख्यो ता आंसर जागो option number D save as dialogue box तेकना ता save as dialogue box है एक हुंदा है जी open dialogue box यानिके जेडा तो अडिकोल previous file आपया ने या फिर ओर भी अदर option दखान दाएगा ओ देली आपा control plus f12 यूज कर देया या फिर control plus o यानिके control o तो open होगा next गाल कर रहे है जेडा thecerous tool हुंदा है आम इस word दे विच वो किस चीज दे लिए यूज हुंदा है तो जेडा thecerous tool है वो हुंदा है similar kind of word यानिके जेडा word दे लिए अपनों होड दुजा word चाहिदा ओधा word तुन डल लए जिव आपका करते है similar word नों आपका की कहने है synonym कहने है तो आपका देख लेना है आपका की में करते है यूज जी में अपनी कोई file है मानलो अपनों आप फाइल लिखी सी में success दाना अपनों कोई similar word चाहिए success तो इलावा अपनों होड कोई word यूज करना है फिर आपका की करांगे जी review tab दे जाके तुछी देख रहे हो थे thecerous की देवपर प्रेस करांगे जिद्धा ही आप उते प्रेस करांगे एक होर डायलोग वोग खुलेगा आ देखो जी आयने की किता में success word दे similar word देखी सीना सब्द खाता achievement, accomplishment, victory, triumph, antonium भी दास्ता बलके ता इस तरह तो आपका देख सकते हैं कि thecerous tools आपका यूज कर देया synonym words find currently तेदी shortcut की भी है जी shift plus F7 दबदांगे यानि कि अपका किसे particular word नूँ या text नूँ select करांगे तो उसतो बाद shift plus F7 की दबआंगे ता thecerous tool आजावे कोई thecerous केंदा है कोई thecerous केंदा है different हो सकते है pronunciation लेकिन कम होई फेर काल करदा है what is the default font size of a new word document based on the normal template in 2016 or above जदो भी अपन नमा word document खोल दे आना था font size दी कल कर रहेगा आना तो उन्हों से ज्यादा clear आज एडा होंदा हैगा font type होंदा हैगा 11 लिख्या होंदा है font size होंदा है font size होंदा है ता आप उच्छ रहेगा by default किना होंदा है by default होंदा है 11 पॉइंट आप उच्छ देख रहे होंदे 11 ही हैगा ते जेकर में 2003 दी कल कर रहा है उस्टेवना 12 पॉइंट होंदा लेकिन 2003 तो बाद जिन्ने वी version आयने होना सारा मीचिट है default font size हो 11 है हां अपा इन्हों काटे ज्यादा बिल्कुल कर सकते है लेकिन default दी कल कर रहा इनके जदो भी आपा फाइल खोल लांगे ता आही settings ओपन होंगे फिर कल कर देजी दुस्या सीगो थे font size 12 सीगा ते जड़ा 2-3 वीच default font सीगा उसीगा जिद्धा ही 2-3 वाज इनने भी software आयना वीचों default font size 11 पॉइंट हो गया ते जड़ा font हैगा हो हो गया option number C फिर कल कर दे word wrap feature wrap करना बेसिकली मतलब क्यों आयगा तो अपा लाइन लिख रहे आना जिदे में पर wrap करता ता हो जड़ा जड़ा जूरत होएगा next line दे विचना option number C एदा सही आंसर होगा automatically move text to the next line when necessary next कल करता है what is the smallest and largest font size available in the font size tool on formatic toolbar यानि के जिम्या पकल कर देया की वहता में तुम दस्या सीगा की default font size की होंदा हैगा लेकिन आप उच रहे की जड़ा smallest लार्जेस्ट केड़ा available होंदा हैगा वह भी अपां screen दी जाके देख सकते हैं screen ते जिदा ही में क्लिक किता 11 ता default सीगा लेकिन जिदा ही चार्ट खुले पां देख रहे हैं सब तो छोटा केड़ा है सब तो वड़ा केड़ा है 72 that means smallest 8 and largest 72 font size available होंदा हैगा कांसर हो जोगा जी option number B 8 and 72 ते यहनों भी open करन ले जड़ी चोटकर की होंदियो यह control D नाढ़े जिदे पा control D दब आगे ता आवड़ा box खुल जावेगा जदो भी आपा control D प्रेस कर आगे ता अपनू इस तरहांदा एक dialogue फो खुल जाएगा ज़ेड़ी चेंज़ेस आपकरने जाने font दे विच केड़ा style लखना है और size रखना है वो साज़ीज जाने चेंज कर सकते हो इन गाल कर रहा है जदो भी आपका वर्ड दे विच पीराइट सिंबल पाना है, निकी केड़ी शोटकट की यूज कर दे अपका तो आपका यूज कर दे आपका ते बहुत बार प्रांदे वीच पुछा गया है तो यह सम्झोंगे नहीं कि mostly हर दुज्जे पे प्रचना पुछ लें देने spelling check बार यता है ते गन्फूस बता है कि थे कर देने F7 देनगे option दे वीच control F7 देनगे alt F7 देनगे या फिर shift plus F7 देनगे तो देन रख्यों कुछ नी दबनाएगा सिरिफ F7 दबनाएगा किसे भी particular word यहनू select करके है फिर कल करदा है what is the maximum number of column that can be inserted in MS word table MS word दे भीच पे आपा table यूज कर सकते हैं ते पुछ रहे कि maximum number of column किन्ने पा सकते है तो इंसर्ट दे भीच टेबल दे भीच जाके आपा जिद्धा ही इंसर्ट टेबल ते क्लिक करांगे हाला कि basically जेकर आप आप ए ते क्लिक कर दांगे न इन दोना थे that means एक रो ते कोलम बनके आ जावेगा लेकिन जेकर आपने मन चाहे लोजन कोलम इंसर्ट करना चाहना है या तो इंसर्ट टेबल ते पा जाके क्लिक करांगे जिद्धा ही क्लिक करांगे या फिर एक डायलोग बोग खुलेगा जिद्धे आप देख रहे हैं ना number of column तो जिद्धा maximum number of column जा सकते हैं ना 63 जा सकते हैं अंदर की हो जुगा जी option number B 63 उन गाल कर रहे है what is the maximum number of line you can set for a drop cap पहला तो आपनू drop cap दा मतलब समझाना चाहिदा है फिर आपा देखांगे भी 3,10,B या 15 जो भी है जदो भी आपा इंसर्ट दे भी जाके देख रहे हैं तो उसी drop cap दा option आ रहे है क्लिक कर दांगे ना तो फिर आजाना है जी एक हो डायलोग को खुलके यानिके जुमें तु सी newspaper देविच अक्सर देख देख देऊ ना पहला वड़ना वड़ा हुंदा है कहीं बारो तीन तो चार लेन नों कवर कर रहा हुंदा है तो नी नी कर सकतें और पार सकतें तिन जीब उस्दा डिफॉल्ट किन नहीं होंदिया फिर अपता रपाना अंसर कर दे च्री यह त्री लाइन ने ओडि इफॉल्ट तो यह था था दो पोजीशन बारे पुछलंदा है दो पूजीशन बारे की में आ देखो आप पोजीशन पुछ रहेगा अता ना नहीं है इसके लिए अपकांट करांगे इन इक होंदा ड्रोप इक होंदा इन मार्जिन तब दो पोजीशन ड्रोप कैप दे विच यूज हुन दिया ने नेक्स्ट गल कर रहे है विच ऑप्शन इन फाइल पुल डाउन मेन्यू ता पाँ देखनों की मिलाएगा कि अपकां जदो भी क्लोज बटन यूज करांगे ना ओठीज बन्न हो जावेकि जीज बन्द हो गेगी वर्ड दी बंद करना लिए अपा close भी उस करांगे ते application नूँ बंद करना लिए exit करांगे तो उन्हेता answer कि यह हुगा वो हुगा जी close क्योंकि ना ने MS Word फाइल दे बारे गल किती है ना कि application बारे फिर गल करदे है what is the shortcut key for find and replace dialogue box यानके find and replace dialogue box तो यह भई shortcut key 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 II you to have easy मलनो हम सीथ आरे इसे कम कर्या तो अपन को वर्डेरे curry करना हेगा ता आपकी करांगे ता अधी लिए यूज करांगे control plus G यृसित ही इनके जित्ला ही अपना country गाडम गा एक एक ऐगक भॉक्स खुल गया उन्हां पैजिंख कार सकते हैं सब स्क्रिप्ट लई किसे भी स्लेक्ट टेक्स दे लई आपकेड़ी शोटकट की यूज़ करें लिए हुन पहले ता पता हुन अचीद है सब स्क्रिप्ट की है जी मैं की मैं कार्मन एक साइड बारे गल कर ले ना आपकी में लिख दिया जी सबस्क्रिप्ट कहांगे तो मैं कंट्रोल प्लस इक्वल टू प्रेस करांगा ता सिलेक्ट आर के टू नू ता हो एद्दा बन जाएगा देट मीन्स आंसर किया जाओगा ओप्शन नंबर सी ते जेकर में मैं सूपर स्क्रिप्ट करना एगा तो फिर मैं शीफ्ट ओर एड कर दमांगा यानि के यह दे विस ता कंट्रोल प्रस इक्वल टू आया सी का यह दे विच कंट्रोल शीफ्ट ते एक्वल टू दबांगे ता ज़िदा टू आ तू है आ दे फिर काल करदा है इन MS Word Shortcut Key CTRL प्लस W जेड़ा CTRL प्लस W यह का दे लिए यूज हुन दा हैगा जीटी करंट विंडो चल रही है ना आपनी वर्ड दे विच ओनू क्लोज करन लिए यूज हुन दा है ता option नंबर सी जेड़ा हुगा एदा राइट आंसर हुगा क्लोज दा करन्ट विंडो ओप्शन नंबर सी CTRL डबल्यो यह बहुत एक्जाम वीच मुझा हैं दा हैगा क्योंकि आपान नॉर्मली वी जेड़ों कम कर दे आना ट्राइ कर रहा करो की वर्ड दे उपर की एक्सल दे उपर कर रहा हुगा मैं जिननी जादा शोटकट की यू ते कुछ ना कुछ एक्जेंपल लांदे रहो फिर गाल कर रहा है काफी basic question हैगा लेकिन फिर भी गलती कर दे स्टूडेंट्स पूछ की रहा हैगा जदो भी आपान नया paragraph start करना हैगा अपनू की की प्रेस करनी है केड़ी की प्रेस करनी है डाउन करसर की एंटर शिफ्ट एंटर या कंट्रोल एंटर ता सिंपल जा question है का तुसी कुछ लिख रहे हूं ते नया paragraph शुरू करना है तो की करोंगा एंटर ही मारोंगे सिंपल जा है एंगे फिर भी बच्चे गलत कर देंदने ना फिर गाल कर रहा है तू व्यू हैडर्स फुटर्स यू मस्ट स्विच टू इनके जा अपना हैडर ते फुटर देखना है नोर्मली फुटर ता आपा पेज नंबर काउंटिंग ले यूज कर देया हैडर ले अपा अपनी मर्जी आपा कुछ भी लिख सकते हूं देवीच ता बेसिकली अपा इनु ता प्रिंट ल पिलावा भी तुसी कुछ लिख सकते हूं वह देवीच दस्या गया है त्यास दी वीडियो तो लास्ट कोश्चिन हागा हूं गाल का रहा है इंसर्ट डेट फॉर्मेट पेज नंबर एंड इंसर्ट ओटो टेक्स्ट और बटन ओंधा डैस टूल बार इन एमेस वर्ड जीवह तम दस्या सी ना उन्हों फूटर दे की हल्प हुं दिया पेज नंबर यूज़ कर लें उन देगा डेट तुसी यूज़ करनी है डेट पालो ओ सारी चीज्जांगे अपनु किते मिलेंगिया जी हैडर एंड फूटर दे विच मिलेंगिया ता आंसर कि मैं हेडर दे क्लिक के था यह डायोग स्बॉक खल गया जी जिम्हां दे क्लिक कर देंदा एज अकुछ हास लन्द लेकिन में किता मैं एडिट हैडर टे क्लिक करता ओधनल की होया आद कृष्ट जी अजिन लिस्ट देट नटाइम आगी कोई कुईक्स्टर और करने अगी को अपना session जो session चंग्या लग गया हुए ता like जुरूर करें ज़ो क्योंकि मैं try कर रहा है सेगा कि complete कर दो है mess word लेकिन time management करके complete नहीं कर पाया लेकि try कर रहा है कि 2 या 3 4 पार्ट ना लेंकर जामाँ को होर पार्ट बनावाते हो देवीच सब कुछ खतम कर देवाम है ते मोस्ट पविली कंप्यूटर फिर अपना लगबग नेड़े लग जाओगा क्योंकि मैं पंजाब दे जड़ा हिस्ट्रेन कल्चर होता है अल्मोस्ट कंप्लीट करवाई चुक्या है ते हुन कंप्यूटर जल्दी मिलांगे जागे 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 जागे